So hello my dear students, तो आज की वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर फिफ्थ से करने वाले हैं। आई होप आपने फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ देखा होगा। ये है exercise 1.3, ठीक है। वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो। चलो करते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर फाइव में बहुत ही आसान है। बोला है what can be the maximum number of digit digits be in the repeating blocks of digits in the decimal expression of one by seventeen, perform the division to check your answer. Simply इसमें करना क्या है, हमें सेवनटीन से वन को डिवाइड करना है एंड ये देखना है कि कितने नंबर आ रहे हैं उसके बाद वो रिपीट हो रहा है, राइट। जैसे हमने ये सारे क्वेश्चन किए हैं ना, उसमें हमें यहाँ पे ये बार है ना, तो वही यहाँ पे देखना है कि कितने नंबर पे बार होगा, कितने नंबर के बाद वापस से रिपीट हो रहा है। सो, उसके लिए हमें क्या करना है, इस वन से वन को डिवाइड करना है सेवनटीन से। सो, सबसे पहले तो आप सेवनटीन का टेबल लिख लो, सो दैट कि मिस ना करो और अच्छे से जो है डिवीजन हो पाए, अदरवाइज कोई भी एक नंबर गलत हुआ सो उसमें प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसके लिए मैंने क्या किया है, सेवनटीन का टेबल लिख लिया है। अब सिंपली आपको क्या करना है, वन लिखना है एंड सेवनटीन से डिवाइड करना है, ठीक है। अब देखो वन तो बहुत छोटा है तो हम पहले यहाँ पे जीरो जीरो पॉइंट लगाएंगे। सो यहाँ पे वन, अगेन पॉइंट के बाद हम एक जीरो भी लगाएंगे, ठीक है, सो दैट यहाँ पे जीरो लगा सके। अब ये हंड्रेड हो गया तो सेवनटीन फाइव से क्या होता है एटी फाइव, यहाँ पे लिख रखा है सेवनटीन फाइव से एटी फाइव। सो हम डिवाइड करते चलेंगे, यहाँ पे आंसर क्या आएगा फिफ्टीन बचेगा, एक जीरो ऐड करेंगे, वन फिफ्टी है, वन फिफ्टी देखो यहाँ पे क्या आएगा सेवनटीन एट जो क्या होता है वन थर्टी सिक्स, तो यहाँ पे वन थर्टी सिक्स, इसीलिए टेबल लिख रखा है सो दैट प्रॉब्लम ना हो। वन थर्टी सिक्स अगेन सब्ट्रैक्ट करोगे तो क्या हो जाएगा फोर और यहाँ पे हो जाएगा वन, सो हम जीरो लगाएंगे। सेवनटीन एट यहाँ पे हो गया, अगेन एट जा वन थर्टी सिक्स होता है, सो वन थर्टी सिक्स हमारा आंसर क्या आएगा यहाँ पे फोर, एक जीरो लगाएंगे। सेवनटीन टू जा क्या होता है थर्टी फोर होता है, थर्टी फोर हो गया यहाँ पे। सब्ट्रैक्ट करके बेसिकली कुछ भी नहीं करना, जो भी रिमाइंडर आ रहा है उसको हमें डिवाइड करते हुए चलना है, subtraction division and so on. यहाँ पे क्या हो जाएगा सिक्स सिक्सटी हो गया, सेवनटीन थ्री जा क्या होता है फिफ्टी वन होता है, तो फिफ्टी वन हो गया, नाइन रिमाइंडर आ जाएगा यहाँ पे जीरो, सेवनटीन फाइव जा एटी फाइव, सो यहाँ पे एटी फाइव सब्ट्रैक्ट करोगे फाइव आ जाएगा, एक जीरो और ऐड करो, यहाँ पे सेवनटीन टू जा थर्टी फोर होता है, थर्टी फोर सब्ट्रैक्ट करोगे क्या आएगा यहाँ पे थर्टी फोर यहाँ पे जाएगा तो सिक्स और ये वन, वन सिक्सटी हो गया, वन सिक्सटी अब नीचे दिखेगा नहीं तो मैं वन सिक्सटी यहाँ लिख के कर रही हूँ, ठीक है, वन सिक्सटी हो गया तो सेवनटीन वन फिफ्टी थ्री कहाँ पे आ रहा है नाइन जा, तो वन फिफ्टी थ्री यहाँ पे नाइन लिखो, वन फिफ्टी थ्री सब्ट्रैक्ट करोगे तो क्या आ जाएगा आपका आंसर सेवन और ज़ीरो, सेवेंटी हो गया। सेवनटीन फोर जा क्या होता है, सिक्सटी एट होता है। सो हमारा आंसर सिक्सटी एट सब्ट्रैक्ट करोगे तो क्या आ जाएगा टू जीरो, सेवनटीन वन जा सेवनटीन, सो यहाँ पे सेवनटीन थ्री आया हमारा वो रिमाइंडर, फिर जीरो लगाएंगे तो सेवनटीन, अ, जो होता है सेवनटीन वन जा सेवनटीन ही करना पड़ेगा अगेन, तो सेवनटीन हो गया। टेन में से सेवन जाएगा थ्री, थ्रू, यहाँ पे टू में से वन जाएगा वन, अगेन एक जीरो लगाएंगे हम, वन थर्टी हो गया, वन थर्टी यहाँ पे हम वन वन नाइन्टी लिख सकते हैं, कितना सेवन जा, तो यहाँ पे सेवन हो जाएगा, यहाँ पे वन वन नाइन सब्ट्रैक्ट करोगे तो यहाँ पे टेन में से नाइन जाएगा वन, टू में से वन जाएगा वन, सो हमारा एक आंसर वन हंड्रेड टेन हो गया। जीरो लगाने के बाद वन हंड्रेड टेन कब आ रहा है, यहाँ पे वन हंड्रेड टू करना पड़ेगा, तो सिक्स वन हंड्रेड टू सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपके पास आंसर आएगा एट, एट जीरो हो गया। फिर इसे हम यहाँ पे करेंगे सेवनटीन फोर जा, तो यहाँ पे फोर लगाओ, सिक्सटी एट, सिक्सटी एट आया तो यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करोगे तो सिक्सटी एट, टेन में से एट जाएगा टू और यहाँ पे सेवन में से सिक्स जाएगा वन, सो हमारा आंसर आ जाएगा वन, वन ट्वेंटी। अगेन वन ट्वेंटी आ गया तो हम किससे डिवाइड करेंगे, सेवनटीन सेवन जा होता है वन हंड्रेड नाइनटीन, यहाँ पे सेवन और यहाँ पे नाइनटीन, देखो वन आ गया। फाइनली इतना बड़ा कैलकुलेशन करने के बाद जो है हमारा वन आया। अब वन, इस वन का मतलब क्या है कि हम फिर से हमारा यही आना शुरू हो जाएगा, फिर से हम वन के बाद जीरो जीरो लगाएंगे, फिर यही सारे नंबर आएंगे। तो कहने का मतलब है हम इसका आंसर क्या लिख देंगे, हमारा आंसर हो जाएगा zero point zero five eight eight two three five two nine four one one seven six four seven पे बार। ठीक है, अब इसके बाद ये वन आया ना, तो वन के बाद आप जीरो जीरो लगाओगे फिर से आपका वही आएगा zero zero five and eight eight two three ऐसे सोन चलता चला जाएगा। तो इन सब नंबर पे बार है, जीरो फाइव पे नहीं है, यहाँ तक ये सेवन है ना, यहाँ तक बार है। सो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा कि कैसे करना है क्वेश्चन नंबर फाइव। ठीक है, सो नाउ क्वेश्चन नंबर सिक्स है, look at several examples of rational numbers in the form P by Q, जहां पे क्यू जीरो नहीं है, where P and Q are integers with no common factor other than one. P and Q में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, जस्ट वन है। ठीक है, having terminating decimal representation, can you guess what, what property Q must satisfy. कहने का मतलब है जो हमने फर्स्ट क्वेश्चन किया था ना, उसमें हमने देखा था कि टर्मिनेटिंग कौन है और कौन सा नॉन टर्मिनेटिंग है, ये चेक करना था। तो इसमें इन्होंने पूछा है कि टर्मिनेटिंग डेसिमल रिप्रेजेंटेशन का एग्जाम्पल देना है और बताना है कि ऐसी कौन सी प्रॉपर्टी आपको बता रही है कि ये टर्मिनेटिंग डेसिमल ही होगा, राइट। तो यहाँ पे देखो एक फॉर्मूला है यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर सिक्स था ना, देखो टू की पावर एम या फाइव की पावर एम या फिर हम कह सकते हैं टू की पावर एम मल्टीप्लाई फाइव की पावर एम। अगर ये प्रॉपर्टी, अगर ये है उस क्यू में बराबर है क्यू, ठीक है, सो वो टर्मिनेटिंग डेसिमल होगा। कैसे? देखो एग्जाम्पल में अगर मैंने लिया थ्री बाई फाइव, ठीक है, यहाँ पे फाइव है, फाइव की पावर एम वन है, एम की जगह वन है, तो ये टर्मिनेटिंग डेसिमल है। कैसे? अगर मैंने थ्री को फाइव से डिवाइड किया सो यहाँ पे जीरो पॉइंट लगेगा तो एक जीरो लगा देंगे, फाइव सिक्स थर्टी होता है। टर्मिनेटिंग डेसिमल का क्या बताया था, रिमाइंडर जो है जीरो आएगा तो उसको हम टर्मिनेटिंग डेसिमल बोलेंगे। दूसरा एग्जाम्पल अगर मैंने लिया, दूसरा एग्जाम्पल फोर बाई फाइव लिया, ये भी टर्मिनेटिंग डेसिमल है। कैसे? अगर मैंने फोर को फाइव से डिवाइड किया तो पॉइंट एक जीरो लगाएंगे, फाइव एट जा फोर्टी, अगेन जीरो आया तो क्या है, ये टर्मिनेटिंग डेसिमल है, ठीक है। एक और एग्जाम्पल लो, अभी मैं बताती हूँ इस फॉर्मूले को, यही सेटिस्फाई कर रहा है जो उन्होंने पूछा है ना कि कौन सी प्रॉपर्टी, तो यही प्रॉपर्टी हमें दिखा रही है कि क्यू अगर ये होगा तो वो टर्मिनेटिंग डेसिमल हो सकता है। थर्ड मैंने एग्जाम्पल लिया नाइन अपॉन टू, ठीक है, तो हम अगर नाइन को टू से डिवाइड करते हैं, टू फोर जा एट होता है, ठीक है, पॉइंट यहाँ पे जीरो, टू फाइव जा टेन, सो यहाँ पे जीरो आया, इसका मतलब है कि ये टर्मिनेटिंग डेसिमल हो गया, राइट। तो फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, ये तीन एग्जाम्पल मैंने बताया कि अगर क्यू जो है फाइव है, फाइव है, टू है, तो वो टर्मिनेटिंग डेसिमल है। और एग्जाम्पल आपने ये भी देखा होगा जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट था, जैसे कि मैं यहां दिखा रही हूँ, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में थर्टी सिक्स अपॉन हंड्रेड और यहाँ पे एक और था फोर्थ वाला three twenty nine upon hundred and एक थर्ड वाला और था जो कि थर्टी थ्री अपॉन एट, ये तीन जो है टर्मिनेटिंग डेसिमल था। जैसे मैं लिख दे रही हूँ यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर वन का है थर्टी सिक्स अपॉन हंड्रेड और एक और है question number three thirty three upon eight and question number four है ना, क्वेश्चन नंबर सिक्स है जो कि थ्री ट्वेंटी नाइन अपॉन में फोर हंड्रेड है। ये भी टर्मिनेटिंग डेसिमल है। कैसे? देखो अगर मैंने हंड्रेड का प्राइम फैक्टरेशन किया, हंड्रेड का प्राइम फैक्टरेशन करोगे तो कैसे होगा, देखो two multiply two multiply five multiply five होता है, टू टू ज़ा फोर, फाइव ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव ज़ा हंड्रेड, ठीक है। अब इसको कैसे लिखेंगे हम, टू की पावर टू मल्टीप्लाई फाइव की पावर टू। सो यही जो मैंने फॉर्मूला बताया ऊपर, या तो ये होगा तो ये भी फॉलो कर रहा है, इसका मतलब ये टर्मिनेटिंग डेसिमल है, तो हमें नीचे वाले को ही प्राइम फैक्टरेशन करके देखना है। अगर उसमें टू और फाइव का मल्टीप्लीकेशन आ रहा है तो तो वो टर्मिनेटिंग डेसिमल है, या फिर सिर्फ टू आ रहा है तो भी टर्मिनेटिंग डेसिमल है, या फिर सिर्फ फाइव आ रहा है तो भी टर्मिनेटिंग डेसिमल है, राइट। तो वो मैंने यहाँ पे लिख दिया। इसी तरीके से अगर मैंने एट का किया, एट का क्या हो जाएगा, टू की पावर थ्री, इसका मतलब है क्या है, टर्मिनेटिंग डेसिमल है। फोर हंड्रेड का अगर करते हो, फोर हंड्रेड का हमें ऊपर वाले से नहीं मतलब, हमें नीचे का चेक करना है। इन्होंने पूछा है ना क्यू की कौन सी प्रॉपर्टी हमें पता करने में हेल्प कर रही है कि वो टर्मिनेटिंग डेसिमल ही है। तो फोर हंड्रेड का अगर मैं करती हूँ, लेट से मैं डायरेक्ट लिखती हूँ two into two into two into two, two जा फोर, फोर टू जा एट, एट फोर टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन फाइव जा एटी होता है एंड एटी फाइव जा फोर हंड्रेड हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा हमारा, टू की पावर फोर मल्टीप्लाई बाई फाइव की पावर टू। सो अगेन ये टू की power m multiply by five की पावर एम सेटिस्फाई कर रहा है ना, इसका मतलब है ये भी टर्मिनेटिंग डेसिमल है, जो कि हमने फर्स्ट क्वेश्चन में देखा था। तो फर्स्ट के मैंने तीन एग्जाम्पल दे दिया और मैंने अलग से तीन एग्जाम्पल दे दिया कि अगर ऐसा कुछ है तो इसका मतलब है कि वो टर्मिनेटिंग डेसिमल है। तो आप लिख सकते हो क्यू मस्ट, क्यू मस्ट टू की पावर एम और फाइव की पावर एम और टू की पावर एम मल्टीप्लाई बाई फाइव की पावर एम, ठीक है। क्यू को ये होना चाहिए तभी वो टर्मिनेटिंग डेसिमल कहलाएगा, राइट। क्यू मस्ट बी यहाँ पे लिख दो। सो, यहाँ पे हम क्वेश्चन नंबर सेवन को देखेंगे जो कि है write three numbers whose decimal expansion are non terminating non recurring. So ऐसे नंबर्स इरेशनल नंबर होते हैं, ये आपको मैंने इंट्रोडक्शन पार्ट में बताया होगा। सो, देखो non terminating and non recurring का मतलब क्या है, नॉन टर्मिनेटिंग पहले ये डिस्कस करते हैं, ठीक है। नॉन टर्मिनेटिंग का मतलब है कि जो रिमाइंडर है वो जीरो कभी भी नहीं आएगा, कंप्लीट डिवीजन ही नहीं होगा। एग्जाम्पल अगर मैंने लिखा six point seven eight three four nine seven and so on, right, तो ये नॉन टर्मिनेटिंग हो गया। नॉन रिकरिंग का मतलब है कि वो रिपीट भी ना हो। देखो नॉन रिकरिंग का मतलब है कि रिपीट नहीं हो, जैसे मैंने zero point nine zero zero nine zero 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 nine इस तरीके से ये बढ़ता चला जाएगा, तो ये नॉन रिकरिंग है, राइट। सो नॉन टर्मिनेटिंग वो टर्मिनेट नहीं हो रहा, कंप्लीटली डिवाइड नहीं हो रहा है। नॉन रिकरिंग का मतलब होता है कि वो रिपीट भी नहीं हो रहा है। देखो नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिकरिंग में डिफरेंस यही है कि टर्मिनेट तो नहीं हो रहा बट इसमें कभी कभी रिपीट भी हो जाते हैं। जैसे कि मैंने एग्जांपल ले लिया zero point nine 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 nine, तो ये टर्मिनेट भी नहीं हो रहा है लेकिन ये रिपीट हो रहा है, नाइन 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 आता जा रहा है। रिकरिंग में ये नाइन नाइन नहीं आएगा, डिफरेंट नंबर आते रहेंगे। आई थिंक अब क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो ये दोनों ऐसे नंबर हैं वो होते हैं इरेशनल नंबर ही होते हैं। सो इरेशनल नंबर फिर से सुन लो, इरेशनल नंबर वो नंबर होते हैं जिसका decimal expansion non terminating non recurring दोनों होता है।
ठीक है? सो अगर मैंने एग्जाम्पल में लिखा, पहले इन्होंने तीन पूछा है तो पहला एग्जाम्पल अगर मैं लिखा zero point zero one zero zero one zero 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 one zero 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 one and से सो ऑन, पहला हो गया। दूसरा अगर बताना है तो लेट से मैं यही ले लेती हूँ, ठीक है, zero point zero nine zero zero nine zero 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 nine and so on. इन्होंने तीन पूछा है ना, तो हम तीन लिख देते हैं, तीन। इसके बाद मैंने लिख दिया यहाँ पे five point zero three zero zero three zero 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 three and so on. So मैंने तीन एग्जाम्पल बता दिए। अगेन नॉन टर्मिनेटिंग, रिमाइंडर कभी भी जीरो नहीं होगा और वो डिवाइड होता ही जाएगा, ऐसे कुछ ना कुछ नंबर आते रहेंगे, रिपीट हो सकते हैं, ठीक है। तो नॉन टर्मिनेटिंग टर्मिनेट नहीं होना है, बस रिपीट हो सकते हैं वो नंबर, लेकिन वो टर्मिनेट नहीं हो रहा है। नॉन रिकरिंग वो रिपीट भी नहीं होंगे। लेट से देखो ये मैंने बताया ना, तो वो नंबर बहुत सारे नंबर अलग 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 आते आते जाएंगे, रिकरिंग नहीं होंगे, राइट। सो आई होप आपको ये सेवन क्वेश्चन भी क्लियर होगा। सो इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर एट और नाइन को डिस्कस करेंगे। प्लीज वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.